हेलो, इस वीडियो में हम View Tab के अंदर Switch Window kya होती है इसके बारे में जानेंगे। तो स्विच विंडो का काम ये होता है कि यहाँ पे हम बहुत सी विंडो को एक साथ स्विच करके यहाँ पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सी विंडो हो सकती हैं, तो जो भी विंडो हमें ओपन करनी है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वही विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो इसको करके देखते हैं। ये देखो स्विच विंडो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ही यहाँ पे विंडो है। ये देखो सब टोटल वन, यहाँ पे एक ही विंडो है। तो इसके बाद यहाँ पे हम बहुत सी विंडो को ओपन करेंगे तो उनकी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद जो भी विंडो हमने ओपन करनी है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वो विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो ये देखो यहाँ पे ओपन करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, इसके बाद ओपन पे गए। ओपन पे जाने के बाद यहाँ पे ये सेकंड वाली इसको ओपन करते हैं। ये यहाँ पे ओपन किया, ओपन करने के बाद ये आ जाएगी। इसके बाद फिर अगली विंडो को ओपन करते हैं। ये देखो फाइल टैब पे जाएंगे, यहाँ पे इस विंडो को ओपन करेंगे, इस विंडो को यहाँ पे क्लिक किया, ये विंडो ओपन हो जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और फाइल पे जाने के बाद इस विंडो को ओपन करेंगे तो ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। फिर यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे, इसके बाद फिर यहाँ पे अगली को ओपन करेंगे, ये देखो अगली यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे और फिर इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ये देखो ये हमने ओपन की तो ये सारी यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। तो ये देखो हमने यहाँ पे बहुत सी विंडो ओपन कर दी है। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम View Tab पे जाएंगे। View Tab पे जाने के बाद स्विच विंडो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो स्विच विंडो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे बहुत सी विंडो ओपन है। तो जिसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो one two three four five six. अगर हम ये सपोज करो चाहते हैं कि ये बी एस डी ये यहाँ पे ओपन हो तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो इसके ऊपर क्लिक किया तो ये यहाँ पे ओपन हो जाएगी। अगर हमें कोई और ओपन करनी है तो फिर हम यहाँ पे View Tab पे जाएंगे और यहाँ पे स्विच विंडो यहाँ पे क्लिक करेंगे और सपोज करो हमें ये चाहिए, what if ये चाहिए, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे स्विच विंडो में हम बहुत सी विंडो को एक साथ यहाँ पे रख सकते हैं और जो भी हमें विंडो देखनी है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वही विंडो ओपन होके आ जाएगी। इसके बाद ये देखो View Tab, इसके बाद स्विच विंडो, इसके बाद सब टोटल। अगर ये देखनी है तो यहाँ पे सब टोटल यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सब टोटल ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि view side by side, अगर हमें साइड बाय साइड और विंडो देखनी है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो जैसे ये विंडो है इसके साथ हमें कौन सी विंडो देखनी है उसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
सपोज करो हमें यहाँ पे ये चाहिए, व्हाट इफ़ यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये तो ओपन है, ये इसके साथ हमने ये दो विंडो यहाँ पे साइड बाय साइड ओपन हो गई हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे ये फर्स्ट वाली विंडो है, जब हम यहाँ पे इसको स्क्रॉल करें तो ये नीचे वाली विंडो ये भी अपने आप स्क्रॉल हो जाए, तो ये सेकंड वाली कमांड सिंक्रोनाइज स्क्रॉलिंग यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाली पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इसको स्क्रॉल करेंगे, ये देखो ये नीचे वाली भी स्क्रॉल हो रही है, ये देखो ये नीचे वाली भी स्क्रॉल हो रही है। तो अगर हमें साइड वाइज साइड स्क्रॉलिंग करनी है तो हम इसको सेकंड वाली कमांड को यहाँ पे लेंगे। इसके बाद रीसेट करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, रीसेट हो जाएगा फिर से। तो इस तरह से हम यहाँ पे स्विच विंडो में बहुत सी विंडो को इकट्ठा करके एक साथ यहाँ पे रख सकते हैं और जो भी विंडो हमें ओपन करनी है उसको हम यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने स्विच विंडो के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।